नवंबर में करोना की केसेज बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और दिल्ली के अंदर भी उसी तेजी से करोना की केसेज में बढ़ातरी देखने को मिली है तो एक तरफ हम लोगों को वैक्सिनेशन तेज करने की जरूरत है एक तरफ इसको स्प्रेड होने से बचाने की जरूरत यह चौथी वेव दिल्ली के अंदर आई है नवंबर में लास्ट वेव आई थी उसके बाद केसे इतने ज्यादा कम हो गए थे कि एक सिस्टम के अंदर थोड़ा धीला पन तो आई गया था तो आज मैं पिछले कुछ दिनों से भी रिव्यू ले रहा हूं और आज एले जेप हॉस्पिटल का सारा सिस्टम वापस देखा तो हम वापस जो नवंबर में हमारी तयारी थी और नवंबर की वेव को दिल्ली में सभी डॉक्टर्स ने नर्सेज ने सबने मिलके बहुत अच्छे से उसको डील किया था उसी लेवल की तयारी को वापस दिल्ली सरकार और सारे हॉस्पिटलज और डॉक्टर्स मिलके वो कर रहे हैं तो अभी हमने एल्एंजीपी का मौइना किया जो जो चीजें की जरूरत है एल्एंजीपी के एम एस ने और डॉक्टर्स ने बताया उन सारी पूरा करेंगे और उस तैयारी को डिली के लोगों को किसी तरह की तकलीफ नहीं नहीं रहेंगे भगवान ना करें कोई बाद को बिमार हो लेकिन अगर कोय कोई बिमार होता है और इसे थी हॉस्पिटल की अगर हमें समुचित नंबर में vaccination की doses उपलव्द करा दी जाएं, age की limit हटा दी जाएं और vaccination centers खोलने के नियम, हमें बड़े स्थर के उपर vaccination center खोलने की अजाज़त दे दी जाएं, तो हम दो से तीन महिने के अंदर पूरी दिल्ली को vaccinate कर सकते हैं, और vaccination अगर हो जाएगी, तो करोना की जो serious ने से वो खतम हो जाएगी, करोना फिर बुमारी से, दिल्ली में आज की date में हमारे पास साथ से दस दिन की वैक्सिन हैं, और बहुत strong conditions हैं, 45 साल से कम को लगा नहीं सकते हैं, यह सब conditions इसके मुझे लगता है हटाने की जरूरत है, हमें बहुत बड़े स्टर के उपर vaccination ड्राइब करने की जरूरत है, वो सब अभी हम comfortable position हैं, हम अपने दिल्ली के एक्सपर्ट से भी टच में हैं, केंद्रिये एक्सपर्ट से भी कल DDMA की मीटिंग में उनसे भी बात हुई थी, इस बारे में भी कोई भी कुछ भी कहने की स्थिती में नहीं है, कि इसकी पीक कहा तक जाएगी, हम तो इतना ही कर सकते हैं कि अपने आपको इसके लिए तैयार कर सकते हैं, उन तैयारियों में किसी तरह की कम हैं। जैसे यहां पर सामने वाला एक सेंटर से या जल्दी चालू होने वाला है। नहीं अभी कोई ऐसा लॉकडाउं की तैयारी ने है। जहाओ जुब ठाएगे तैयारी लॉकडाउं के वाला है। झाल झाल